हेलो फ्रेंड्स, इस बार मैं समर स्पेशल डेजर्ट लेकर आई हूँ shrikhand. इसके लिए हम सबसे पहले दही बनाएंगे। तो दही बनाने के लिए मैंने लिया है एक चम्मच दही। इसको मैंने अच्छे से चारों तरफ स्प्रेड कर लिया है और फिर इसमें डालना है वार्म मिल्क। और वार्म मिल्क को डालने के बाद हम इसे बहुत अच्छे से मिक्स कर लेंगे। इसको लस्सी की तरह भी मिक्स कर सकते हैं, जितना अच्छे से मिक्स होगा वो उतना ही अच्छे से सेट भी होता है। और फिर हम इसे प्लेट से ढककर फोर टू फाइव आवर्स के लिए या फिर ओवरनाइट इसको रख देंगे, जिससे ये सेट हो जाएगा। इसे हम एयर टाइट बॉक्सेस में नहीं लगाएंगे। ये देखिए हमारा दही बनके रेडी हो गया है। अब हम योगर्ट बना अब हम इसका shrikhand बनाने के लिए सबसे पहले हंग कर्ड बनाएंगे, चक्का बनाएंगे। और चक्का बनाने के लिए हम लेंगे मसलिन क्लोथ। ये मसलिन क्लोथ में हम पूरे दही को डाल देंगे, इसको अच्छे से बांध के रेफ्रिजरेटर में, फ्रीज में रख देंगे, हैंग कर देंगे, जिससे ये खट्टा भी नहीं होगा और इसका पानी भी निकल जाएगा। अब फोर टू फाइव आवर्स के बाद ये बन के रेडी हो गया है। इसमें लगभग डबल के बराबर शक्कर लग जाती है, बाकी आप अपने टेस्ट के हिसाब से कम ज़्यादा कर सकते हैं। इसको बहुत अच्छे से मिक्स कर लेना है और एक आध घंटा बाहर रख के उसके बाद इसको फ्रीज़ में रख दीजिएगा मिक्स करके, जिससे शक्कर जो है वो कर्ड के साथ अच्छे से मिक्स हो जाएगी और खट्टा नहीं होगा। फिर ये सारे फ्लेवर्स हैं जो हम यूज़ करने वाले हैं। इसमें इलायची, केसर, जायफल। दूसरा फ्लेवर है हमारा mango, fresh mango pulp, chocolate और स्ट्रॉबेरी। अब आप देख सकते हैं हमारा shrikhand रेडी हो गया है। इसको मैंने ट्वेल्व आवर फ्रीज में रखने के बाद फिर से मसलिन क्लोथ में स्ट्रेन कर लिया था, जिससे जो शक्कर एक्स्ट्रा बची थी वो नहीं रह गई ऊपर और हमारा एकदम स्मूथ टेक्सचर्ड shrikhand हमें मिल गया है। अब हम इसको सर्विंग के लिए ग्लासेस में ले रहे हैं। इसको मैंने पाइपिंग किया है क्योंकि वैसे ही रखने में वो उतना अच्छा नहीं दिख पाता है, तो इसको फॉर डेकोरेशन मैंने इसको पाइपिंग बैग में डाला है। और फर्स्ट ग्लास में मैंने इलायची, केसर और जायफल यूज़ किया है। ये दूसरा है जिसमें मैंगो यूज़ किया है, जिसको हम आम्रखंड भी कहते हैं। ये थर्ड जो है ये फ्यूजन फ्लेवर है, जिसमें मैंने स्ट्रॉबेरी क्रश यूज़ किया है, बट it taste yummy. आप भी ज़रूर ट्राई करिएगा, ये टेस्ट बहुत यमी आया।
और ये चॉकलेट फ्लेवर है, स्पेशली फॉर किड्स। वैसे उन्हें चॉकलेट पसंद होती है और shrikhand के साथ चॉकलेट का फ्लेवर बहुत अच्छा आया, तो आप भी ज़रूर ट्राई करिए। ये हमारे फोर फ्लेवर shrikhand रेडी हो गया है। ये बहुत ही इजी बनने वाला डेजर्ट है जो आप कभी भी अगर गेस्ट आपके आने वाले हैं तो आप ये बनाकर सर्व कर सकते हैं। दिखने में भी ब्यूटीफुल है और टेस्ट भी यमी है। इसमें ये मैं first is mango flavour, second is traditional cardamom and saffron flavour जिसमें जायफल भी डलता है। ये इसमें स्ट्रॉबेरी क्रश यूज़ किया है एंड then chocolate flavour. आप भी ज़रूर ट्राई करिए और आपका कैसा बना है ये मेरे साथ आपके एक्सपीरियंसेस ज़रूर शेयर करिए। Thank you.